हमारे चैनल पर स्वागत है। आज ये वीडियो हम लेकर आए हैं वेस्ट बंगाल class twelve के सभी स्टूडेंट के लिए। वेस्ट बंगाल class twelve में हिंदी में एक इंपॉर्टेंट कहानी है, भाई बहन। तो भाई बहन कहानी जो कि राजेंद्र बाला घोष के द्वारा लिखी लिखा गया है और इन्हें जो नाम दिया गया है बंग महिला। डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल के द्वारा राजेंद्र बाला घोष को बंग महिला नाम दिया गया और यह कहानी स्वदेशी आंदोलन के समय 1908 ईस्वी में ही लिखी गई थी। तो भाई बहन कहानी के 35 MCQ क्वेश्चन के हम लोग डिस्कस करेंगे, टॉप 35 MCQ क्वेश्चन जो कि आने वाले 2023 के बोर्ड एग्ज़ाम class 12 के लिए इम्पॉर्टेंट है। और इस 35 क्वेश्चंस में से आप लोगों को एग्ज़ाम में पाँच क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को ज़रूर मिलेगा। तो फाइव मार्क्स आप लोगों का यहाँ से कवर हो जाएगा। तो जितने भी चैनल पर नए व्यूवर हैं, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर वेस्ट बंगाल के सभी स्कूलों के सभी क्लासेस के जो है वीडियो मिलेंगे आप लोगों को। तो अभी फ़िलहाल class 12 का वीडियो बना रहा हूँ मैं, तो आइए डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, साहेब की गाड़ी का निर्माता कौन सा देश है? तो साहेब इस कहानी के एक पात्र हैं, वो एक गाड़ी खरीदते हैं जिसे जर्मनी के कारीगर ने बनाया है। राजेंद्र बाला घोष का नाम किसने बंग महिला दिया? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। भाई बहन कहानी बाल प्रभाकर के कौन से खंड में प्रकाशित हुई? तो खंड तीन अंक एक में। भाई बहन कहानी सबसे पहले किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? तो बाल प्रभाकर में। भाई बहन किस कोटि की कहानी है? तो देश प्रेम या राष्ट्र प्रेम की कहानी है। भाई बहन किस विधा की रचना है? तो यह एक कहानी है। भाई बहन सर्वप्रथम कब प्रकाशित हुई? 1908 ईस्वी में। भाई बहन कहानी में भाई बहन कौन है? तो भाई बहन है श्री राम, साहब और सुंदरिया। सुंदरिया का वास्तविक नाम क्या है? सुंदर देई। सुंदरिया की उम्र कितनी है? तो सुंदरिया की उम्र छः से सात वर्ष है। साहब का वास्तविक नाम क्या है? साहब का नाम है हरि राम। साहब का नाम है हरि राम। साहब की उम्र कितनी थी? आंसर हो गया ग्यारह साल। सुंदरिया और साहब किसके साथ मेला जा रहे थे? तो आंसर है पिता के साथ। पिता का नाम है बाबू जयराम दास।
सुंदरिया कितने पैसे लेकर मेला देखने चली थी? तो सुंदरिया जो है वो एक आने लेकर मेला देखने गई। कितने पैसे? तो एक आना लेकर सुंदरिया जो है मेला देखने गई थी। साहब किसकी तरह सुंदरिया को समझा रहा था? तो मास्टर जी की तरह, यानी एक मास्टर जैसे अपने शिष्य को समझाते हैं, उसी तरह साहब सुंदरिया को समझा रहे थे। श्री राम कौन है? तो साहब के बड़े भाई हैं। साहब ने खिलौना रेलगाड़ी कितने रुपए में खरीदा? तो पाँच आने में खरीदा था। सुंदरिया ने मिट्टी का खिलौना कितने में खरीदा? एक पैसा में खरीदा। खिलौना रेलगाड़ी किस देश के कारीगर ने बनाया? तो जर्मनी के कारीगर ने बनाया। किसका लेखा या हिसाब लगाने से छाती दहल जाती है? तो देश के बाहर जाने वाले रुपए का। हरिराम के बचपन का नाम साहब। श्री राम के छोटे भाई का नाम हरिराम, जिन्हें प्यार से लोग साहब कहते थे क्योंकि वे दिखने में अंग्रेजों जैसा गोरा था। हम थोड़े से मुनाफे पर दूसरे देश को क्या बेच देते हैं? आंसर होगा चावल, गेहूं। साहब ने खिलौना किससे मोल लिया? उस आदमी का नाम था रामदीन बिशाती। सुंदरिया के बड़े भाई का नाम श्री राम। हरिराम ने एक दुकान खोला था जिसका नाम रखा गया मातृ भंडार। सुंदर देवी के पति क्या हैं? तो वो देश हितैषी हितैषी हैं, यानी देश का भला चाहने वाले देश प्रेमी व्यक्ति। भाई बहन कहानी का उद्देश्य क्या है? स्वदेशी का व्यवहार और स्वदेशी के प्रति लोगों को जागरूक करना, क्योंकि आज के वर्तमान समय में हम लोग विदेशी वस्तुओं का अधिक उपयोग कर रहे हैं, तो स्वदेशी की भावना लोगों के अंदर जगाना इस कहानी का प्रमुख उद्देश्य है। मातृ भंडार में कौन सी चीज़ें मिलती हैं? तो मातृ भंडार में स्वदेशी यानी अपने देश में बनी हुई चीज़ें मिलती हैं। सुंदर देई का विवाह कितने वर्ष की अवस्था में हुआ था? तो ग्यारह वर्ष की अवस्था में हुआ था। सुंदरिया यानी कि सुंदर देई ग्यारह वर्ष की उम्र में जमींदार की पतोहू बन गई थी। हरिराम क्या बनते हैं? तो हरिराम जो है बड़े होकर शहर के एक नामी वकील बन जाते हैं। तो आप सभी को मैं बता दूं कि अगर आप लोग भाई बहन कहानी आप लोग नहीं पढ़े हैं तो हमारे चैनल पर एक वीडियो है भाई बहन कहानी का, आप लोग जाके प्लेलिस्ट में जाएंगे और वहाँ से जाके सर्च कर कर देख सकते हैं। तो भाई बहन कहानी आराम से वहाँ से समझ जाएंगे। साथ ही साथ आपका नशा कहानी, मलबे का मालिक कहानी को भी अच्छे से समझाया गया है। साथ ही साथ सभी सब्जेक्ट के सभी वीडियो उपलब्ध हैं, आप लोग Important Question भी देख सकते हैं चैनल पर जाके और लेसन का भी डिस्कशन देख सकते हैं। हमारे चैनल पे क्लास नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व और निचले क्लासों जो है क्लास एट तक के भी वीडियो उपलब्ध हैं। चैनल पर आप लोग नए हैं तो कृपया चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा।
बाबू, यहाँ पे क्वेश्चन है, सुंदरी के पिता का नाम क्या था? तो आंसर होगा जयराम दास। बाबू जयराम दास किस कहानी के पात्र हैं? तो भाई बहन कहानी के पात्र हैं, जो कि भाई बहन यानी श्री राम, हरि राम और सुंदरिया के पिताजी हैं, पिता श्री। भाई बहन कहानी के रचनाकार बंग महिला जिनका नाम है राजेंद्र बाला घोष। बंग महिला का वास्तविक नाम क्या है? तो राजेंद्र बाला घोष इनका बंग महिला का वास्तविक नाम है। तो आप सभी स्टूडेंट कूटज अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो कूटज का भी हमारे चैनल पर वीडियो उपलब्ध है, जाके देख सकते हैं, जिसे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखा है। इसके भी मोस्ट थर्टी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन का डिस्कशन अगले वीडियो में आप लोगों को किया जाएगा। इसमें से भी आप लोग पाँच क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मानिए कि एग्जाम में आ ही जाएगा। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर जाके हर एक वीडियो को देखें ताकि एग्ज़ाम में आप कम से कम 75 परसेंट तक जो है रिजल्ट कर पाएँ। आप केवल हमारे वीडियो को देखकर 75 परसेंट आसानी से क्लास ट्वेल्व के एग्ज़ाम में ला सकते हैं। धन्यवाद।